हेलो गाइस, vikkipedia चैनल में आपका स्वागत है। मैं विपुल जैन आज आपको बताने जा रहा हूँ समांतर श्रेणी के बारे में। समांतर श्रेणी की पिछली वीडियो में मैंने एक्सरसाइज 5.1 के बारे में बात की थी। आज हम बात कर रहे हैं एक्सरसाइज 5.2 के बारे में। आइए देखते हैं, सीखते हैं vikkipedia चैनल के माध्यम से समांतर श्रेणी कैसे करते हैं। जय जिनेन्द्र फ्रेंड्स, यहाँ पर देखिए हमने एक्सरसाइज 5.1 में समांतर श्रेणी को पहचानना सीखा था। आज हम सीख रहे हैं समांतर श्रेणी के एनवें पद को कैसे निकालते हैं। ठीक है, एनवें पद को हम कैसे ज्ञात करते हैं, देखिए यहाँ पर देखिए समांतर श्रेणी का एनवा पद ये लिखा हुआ है। ठीक, समांतर श्रेणी का एनवा पद कैसे निकाला जाता है? एपी का मतलब होता है arthimatic progression. इसे समांतर श्रेणी अंग्रेजी में arthimatic progression बोलते हैं। ठीक है, समांतर श्रेणी का एनवा पद का जो फॉर्मूला होता है उसे बोलते हैं ए प्लस ए एन बराबर A plus N minus one into D. ये लिखा मैं थोड़ा जूम करके आपको दिखा दे रहा हूँ। समांतर श्रेणी का एनवा पद का फॉर्मूला होता है ए एन बराबर A plus N minus one into D, जहाँ प्रथम पद ए है और सार्वंतर डी है, जिसे हम पिछली वीडियो में आपको बता चुके हैं। ये लिखा है एक समांतर श्रेणी का एनवा पद। ठीक है, इसे व्यापक पद भी कहते हैं, जनरल फॉर्म भी कहते हैं, जनरल टर्म कहते हैं। ठीक है, आज अब देखिए आइए सीखते हैं समांतर श्रेणी के एनवें पद को कैसे करते हैं। ये समांतर श्रेणी का एनवा पद का फॉर्मूला है, इसे आपको याद करना पड़ेगा ए एन बराबर A plus N minus one into D. देखिए यहाँ पर एक टेबल बनी हुई है, मैं पहले आपको टेबल किताब से रूबरू करा दूँ जिससे आपको प्रश्न समझने में दिक्कत ना हो। देखिए यहाँ पर जो किताब है, जो पुस्तक में ये लिखा है, निम्न सारणी में रिक्त स्थानों को भरिए जहाँ एपी का प्रथम पद ए, सार्वंतर डी और एनवा पद ए है। यहाँ देखिए प्रथम पद सेवन है, डी बराबर तीन लिखा है, एन बराबर एट लिखा है और ए एन हमें आपको निकालना है। तो यहाँ देखिए मैंने इसको लिख रखा है यहाँ पर ए बराबर सेवन, डी बराबर थ्री, एन बराबर एट और ए एन बराबर क्वेश्चन मार्क। तो यहाँ फॉर्मूला लगाएंगे समांतर श्रेणी के एनवें पद का, या लिखेंगे समांतर श्रेणी का एनवा पद। ठीक है, ए एन बराबर A plus N minus one into D. A N, A N हमें आपको निकालना है, ए बराबर सेवन, एन बराबर आपका आठ माइनस एक और डी बराबर तीन, सात प्लस सात गुणा तीन, सात प्लस इक्कीस यानी इक्कीस धन सात बराबर अट्ठाईस। सेकंड क्वेश्चन देखिए, जरा समझने की कोशिश करें अच्छे से। सेकंड क्वेश्चन है, यहाँ देखिए फिर से मैं प्रश्न को दोहरा रहा हूँ, आपके सामने दिखा रहा हूँ। सेकंड क्वेश्चन है माइनस अठारह ठीक है, डी आपको निकालना है, डी की जगह फिलिंग द ब्लैंक है, ठीक है, ब्लैंक्स है, और एन बराबर दस लिखा है, ए एन बराबर जीरो है। हमें सिर्फ क्या करना है, इन फॉर्मूलों में इस वैल्यू को पुट करना है। ठीक है, यहाँ देखिए ए बराबर माइनस अठारह, देख लीजिए आप, ए बराबर माइनस अठारह लिखा है, डी बराबर क्वेश्चन मार्क है, एन बराबर दस और ए एन बराबर जीरो। फॉर्मूला लगाएंगे ए एन बराबर A plus N minus one into D. तो यहाँ देखिए जीरो, ए की वैल्यू माइनस एट्टीन है, प्लस एन की वैल्यू दस माइनस एक इंटू डी, अट्ठारह, ये माइनस के अठारह इधर पहुँचाए, अठारह हो गए पॉजिटिव, और नाइन डी, ठीक है, अठारह बट्टे नौ, नौ का भाग लगाया, नौ दूनी अठारह, डी बराबर दो, ये आ गया अगला डी बराबर दो। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। देखिए यहाँ पर लिखा है question number third, A filling the blank है, यानी खाली स्थान है ए, डी बराबर माइनस तीन दे रखा है, एन बराबर अठारह दे रखा है और ए एन बराबर माइनस पाँच दे रखा है। यहाँ पर फिर से वही प्रश्न को दोहराएंगे। यहाँ देखिए ए बराबर क्वेश्चन मार्क, डी बराबर माइनस तीन, एन बराबर अट्ठाईस और ए एन बराबर माइनस फाइव। ठीक है, फॉर्मूले को फॉर्म में रखेंगे, ए एन बराबर A plus N minus one into D, minus five बराबर A plus eighteen minus one into minus three. ठीक है, माइनस फाइव बराबर माइनस फाइव बराबर ए प्लस सत्रह इंटू माइनस थ्री, सत्रह तिया इक्यावन माइनस फिफ्टी वन और minus five plus fifty one यानी ए बराबर फोर्टी सिक्स आ रहा है। ठीक है, अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न है हमारा चौथा। यहाँ लिखा है चौथे प्रश्न में थोड़ा देख लीजिए आप, चौथे प्रश्न को लिखा है माइनस एटीन पॉइंट नाइन ए है, डी की वैल्यू आपकी ट्वेंटी फाइव है, एन आपका क्वेश्चन मार्क है, ए एन बराबर थ्री पॉइंट सिक्स है। ठीक है, थ्री पॉइंट सिक्स। अब यहाँ देखिए जरा, देखिए यहाँ पर ए बराबर एट पॉइंट नाइन है, डी बराबर दो दशमलव पाँच, एन बराबर क्वेश्चन मार्क, ए एन बराबर तीन दशमलव छः। यहाँ पर हम प्रश्न को करेंगे ए एन बराबर A plus N minus one into D, A N बराबर थ्री पॉइंट सिक्स, ए बराबर आपका minus eighteen point nine plus N minus one into two point five. ठीक है, three point six eighteen point nine को इधर सरकाया, प्लस का हो गया, N minus one into two point five, eighteen point nine और थ्री पॉइंट सिक्स को हम ऐड करेंगे, ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव बराबर twenty two point five N minus two point five, साढ़े बाईस यानी twenty two point five plus two point five, ये सा इधर लेके आए प्लस का हो गया, और इनको ऐड करेंगे तो पच्चीस पॉइंट जीरो बट्टे टू पॉइंट फाइव बराबर एन, एन बराबर two five zero upon twenty five, ये हो गया एन बराबर दस। ठीक है, आपको समझ में आ रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन फाइव इस ब्लॉक का देखिए, यहाँ पर फाइव वाला क्वेश्चन क्या कह रहा है, ए बराबर साढ़े तीन लिखा है, डी बराबर जीरो लिखा है, एन बराबर एक सौ पाँच लिखा है, ए एन बराबर क्वेश्चन मार्क लिखा है। ठीक है, अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं।
अगला प्रश्न है देखिए, ए बराबर साढ़े तीन, डी बराबर जीरो, एन बराबर एक सौ पाँच, ए एन बराबर क्वेश्चन मार्क, ए एन बराबर A plus N minus one into D. यहाँ पर हमने रख दिया इसको, ए एन बराबर साढ़े तीन प्लस एन की वैल्यू है एक सौ पाँच माइनस एक इंटू जीरो। अब ये जीरो है तो ये पूरा फंक्शन जीरो हो जाएगा, सिर्फ साढ़े तीन बचेगा, यानी ए एन बराबर साढ़े तीन आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, पहले क्वेश्चन को समझ लो फिर उसके बाद करते हैं। देखिए यहाँ पर क्वेश्चन क्या लिखा है, निम्नलिखित सही उत्तर चुनिए और उसका औचित्य, उसका औचित्य दीजिए। ठीक है, यानी औचित्य होता है कारण दीजिए, क्या कारण है। समांतर श्रेणी एपी लिखा है, एपी बराबर दस कॉमा सात कॉमा चार का तीसवां पद, यानी इस अब आप समझिए इस तरह से ये नंबर लिखे जा रहे हैं, दस सात चार, फिर आएगा आपका एक, ऐसे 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 नंबर चल रहे हैं। इस तरह से तीसवां पद आपसे पूछा जा रहा है। ठीक है, तीसवें नंबर का पद पूछा जा रहा है। ठीक, तो हम क्या निकालेंगे इसमें, हम निकालेंगे यहाँ पर तीसवां पद कौन सा आएगा। जब भी वहाँ आ जाए, वहाँ आ जाए तो यह समझ लेना कि ये जो वहाँ पूछा जा रहा है, एन वहाँ पद पूछा जा रहा है, यानी एन टर्म्स पूछा जा रहा है कि तीसवें नंबर का पद कौन सा। समांतर श्रेणी दस कॉमा सात कॉमा चार का तीसवां पद ज्ञात कीजिए, यानी जो तीसवां नंबर का पद पूछ रहे हैं तो एन बराबर हो जाएगा तीस, N terms, N terms, N बराबर तीस और ए एन बराबर हो जाए, ए एन आपको निकालना है, एन वह पद पूछा जा रहा है तो ए एन, ए एन आपको निकालना है। यहाँ देखेंगे ए एन बराबर, अब देखिए यहाँ पर जो क्वेश्चन है, समांतर श्रेणी दस कॉमा सात कॉमा चार का तीसवां पद, ए बराबर दस, डी बराबर सात माइनस दस बराबर तीन। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर ए और डी तो पहचानने में आसानी होती है, लेकिन यहाँ पर ये तीसवां पद लिखा है, इसको पहचानने में ज़रा दिक्कत होती है। अब यहाँ एक बात समझ लीजिए, डॉट डॉट ये तीसवें नंबर का पद है, नंबर मीन्स एन बराबर तीस, ठीक है ना, एन बराबर तीस। तो हम यहाँ निकालेंगे वहाँ आ जाए तो बोलते हैं ए एन वह पद, ए एन वह पद, ठीक है। तो यहाँ पर ए एन बराबर A plus N minus one into D, ये हो गया ए बराबर दस प्लस तीस माइनस एक इंटू माइनस थ्री, दस प्लस उनतीस इंटू माइनस थ्री, दस minus eighty seven double seven, ठीक है। अगला सवाल, अगला प्रश्न है, समांतर श्रेणी माइनस तीन माइनस एक बट्टे दो कॉमा दो बराबर ग्यारहवां पद, ए बराबर माइनस तीन, डी बराबर माइनस एक बट्टे दो प्लस तीन तीन बराबर एन बराबर ग्यारह। यहाँ देखिए ग्यारहवां पद पूछ रहा है, यानी एन बराबर कितना है, ग्यारह, यहाँ लिखा है एन बराबर ग्यारह, ए बराबर माइनस तीन, डी बराबर माइनस एक बट्टे दो प्लस तीन बट्टे एक माइनस एक प्लस छः बट्टे दो बराबर पाँच बट्टे दो, ठीक है। यहाँ ये रखेंगे इसको, ए बराबर A plus N minus one into D, यहाँ पर इसको सॉल्व किया हमने, ए एन बराबर माइनस थ्री प्लस ग्यारह में से एक घटाए दस इंटू पाँच बट्टे दो, दो पंजे दस, पचम पच्चीस बराबर बाईस।
समांतर श्रेणी माइनस थ्री कॉमा माइनस एक बटे दो कॉमा दो का ग्यारहवां पद ज्ञात करो, ये हम आपको बता चुके हैं। नेक्स्ट टर्म की तरफ चलते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्ड। यहाँ देखिए, निम्नलिखित समांतर श्रेणी में रिक्त स्थानों को पदों को भरिए। अब रिक्त स्थान के पदों को हमें भरना है तो यहाँ पे है क्या, दो फिलिंग द ब्लैंक्स छब्बीस, ठीक है। अब इसके पदों को कैसे भरा जाता है वो आप समझ लीजिए। जैसे हमने आपको व्यापक पद बताया था, व्यापक पद बताया था तो हमने व्यापक पद क्या होता है, व्यापक पद होता है A, A plus D, A plus two D, A plus three D. तो पहला टर्म हमारा ए है, दूसरा टर्म ए प्लस डी, तीसरा term A plus two D है। तो यहाँ पर देखिए पहला टर्म होता है ए, मैं यहाँ पर बता दूँ आपको, दूसरा टर्म होता है ए प्लस डी, तीसरा टर्म होता है ए प्लस टू डी। तो ए की वैल्यू इन्होंने दे रखी है दो और छब्बीस दे रखी है ए प्लस टू डी की वैल्यू, तो ए प्लस टू को पुट कर देंगे, ठीक है ना। यानी ए ये दे रखा है और ये दे रखा है, ये टर्म नहीं दे रखा है, ये हमें ज्ञात करना है, ठीक। ए की वैल्यू को हम इसमें पुट करेंगे। यहाँ देखो ए प्लस टू डी बराबर ट्वेंटी सिक्स लिखा है, माइनस ए बराबर ए की वैल्यू को आप रख दीजिए, ठीक है, छब्बीस में से दो गए चौबीस बचे, डी बराबर आ गया बारह। अब यहाँ पर ए बराबर ए प्लस डी की वैल्यू निकाली, दो प्लस बारह बराबर चौदह, ठीक है। नेक्स्ट टर्म देखिए, यहाँ पर देखिए ये ब्लैंक्स खाली स्थान है जहाँ पे मैंने ये प्रश्न को हल करके लिखा है। यहाँ देखिए A comma A plus D comma A plus two D comma A plus three D, ठीक है, ये प्रश्न है। ए प्लस डी आपका तेरह है और ए प्लस थ्री डी आपका थ्री है, ए प्लस डी बराबर तेरह और ए प्लस थ्री डी बराबर तीन, ठीक है, ये प्रश्न है। हमें ए निकालना है और ए प्लस टू डी निकालना है। हमने पहले यहाँ समीकरण एक और समीकरण दो मान लिए, इन वाले समीकरणों को ए प्लस डी और ए प्लस थ्री डी को। ए से ए कैंसिल किया, घटाने पर किया, चिन्हों को चेंज किया, थ्री डी में से एक डी को हटाया माइनस टू डी, तेरह में से तीन घटाया दस बचे, डी बराबर दो पंजे दस, डी बराबर माइनस फाइव आ गया, ठीक है। और डी की वैल्यू को किसी भी समीकरण में हम रख देंगे जिससे ए का मान हम निकाल लेंगे। ए प्लस डी बराबर तेरह, ए प्लस माइनस फाइव बराबर थर्टीन, ए बराबर तेरह प्लस पाँच अठारह। अब हमें निकालना कौन कौन सा था, ए का मान आ गया अठारह और ए प्लस टू डी निकालना है, तो यहाँ अठारह प्लस दो गुणा माइनस पाँच, अठारह में दस घटाएंगे आठ, ठीक है। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं।
देखिए प्रश्न का करने का तरीका सिमिलर है। या देखिए पाँच खाली स्थान फिर खाली स्थान नौ एक सही कटे दो। पहला पद ए बोलते हैं, दूसरा ए प्लस डी, तीसरा ए प्लस टू डी, चौथा होता है ए प्लस थ्री डी। ठीक है, तो ए प्लस थ्री डी जो टर्म है वो आप देख लीजिए, यहाँ पर देखिए मैंने किया है। यहाँ देखिए ए मैं यहाँ लिख दे रहा हूँ ए, फिर है आपका ए प्लस डी, फिर है आपका ए प्लस टू डी और फिर है आपका ए प्लस थ्री डी। यानी ये चार टर्म आपके सामने लिखे हैं। ए प्लस थ्री डी बराबर है, मैंने इसको सॉल्व किया, दो नेम अठारह होते हैं और एक उन्नीस बट्टे दो, ए बराबर पाँच, ए प्लस थ्री डी में उन्नीस बट्टे दो रख दिया, यानी ए बराबर पाँच रखो इसमें, थ्री डी बराबर उन्नीस बट्टे दो माइनस पाँच। यहाँ पर मैंने एल सी एम लिया एक, दो एल सी एम उन्नीस दूनी अड़तीस, सॉरी दो एल सी एम हो गया उन्नीस माइनस पाँच दूनी दस, उन्नीस में से दस घटाया नौ बट्टे दो आ गया। कैंची का गुणा करेंगे या सीधा सीधा यहीं से हम काट देते हैं तो डी बराबर तीन बट्टे दो हमें मिल जाता है। ठीक है, अब हमें निकालना क्या था, हमें निकालना था ए प्लस डी और ए प्लस टू डी। तो यहाँ पर डी का मान हम रख देंगे, जिससे हमारा ए और डी का मान हम रख देंगे, जिससे हमें ए प्लस डी की वैल्यू हमें ज्ञात हो जाएगी। पाँच बट्टे एक, ए की वैल्यू पाँच है और डी की वैल्यू हमने जो अभी निकाली थी तीन बट्टे दो, ठीक है, उसको हम रखेंगे यहाँ पर। दो एल सी एम हो गया, पाँच दूनी दस, तीन दस होते हैं तेरह बट्टे दो, ए प्लस टू डी पाँच प्लस दो गुणा तीन बट्टे दो से दो कट गया, पाँच और तीन आठ। ठीक है, अगले प्रश्न की तरफ चलते, चौथा प्रश्न है। चौथे प्रश्न में भी यही फंक्शन है, मैं बार बार आपको वही कह रहा हूँ कि पहला टर्म आपका ए, दूसरा टर्म ए प्लस डी, तीसरा टर्म आपका ए प्लस टू डी, चौथा टर्म आपका ए प्लस थ्री डी, पांचवा टर्म आपका ए प्लस फाइव डी और छठवां टर्म आपका A plus sorry A plus four D है ये और ए प्लस फाइव डी। ठीक है, अब यहाँ देखिए छठवां टर्म आपका ए प्लस फाइव डी है, हमें हमारे पास एक ये टर्म दे रखा है और एक ये टर्म दे रखा है। सीधा सीधा प्रश्न है, ए प्लस फाइव डी को उठाएंगे, श्रेणी का व्यापक मूल लिखेंगे, ए बराबर माइनस चार प्लस फाइव डी बराबर सिक्स, ए बराबर माइनस चार रखेंगे, माइनस चार प्लस फाइव डी बराबर सिक्स, माइनस चार को उधर ले जाएंगे, फाइव डी बराबर six plus four, five D बराबर टेन, डी बराबर दस बट्टे पाँच, पाँच दूनी दस। ठीक है, ए प्लस डी बराबर माइनस चार प्लस दो, चार में से दो निकाला माइनस दो। अब दूसरा निकालेंगे ए प्लस टू डी यहाँ से, तो ए की वैल्यू आपकी माइनस चार है और डी की वैल्यू हम अभी दो निकाल चुके हैं, माइनस चार प्लस चार जीरो आ गया। अब तीसरा टर्म हम निकालेंगे ए प्लस थ्री डी, चौथा टर्म सॉरी, ए की वैल्यू माइनस फोर और प्लस थ्री इंटू टू यानी माइनस फोर, तीन दूनी छः, छः में से छः में से चार घटाया दो बचे। ठीक है, A plus four D minus four plus four into two minus four plus eight बराबर चार। लास्ट टर्म है इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन इस वीडियो का। यहाँ देखिए तिरपन लिखा है, अड़तीस, तेईस, आठ, माइनस सात, माइनस बाईस। यहाँ देखिए मैं इसको इस पहले की तरह ही मान रहा हूँ, A A plus D, A plus two D, A plus three D, A plus four D और ए प्लस फाइव डी। ठीक है, मैंने इसको लिख लिया यहाँ पर। अब यहाँ देखिए ये ए प्लस डी दे रखा है अड़तीस और ये दे रखा है ए प्लस फाइव डी, दोनों को रखेंगे समीकरण एक और दो मानेंगे। यहाँ पर फिर चिन्हों को घटाएंगे, ए से ए कट गया, माइनस फाइव डी में डी घटा, माइनस फोर डी, बाईस और अड़तीस साठ होते हैं, फिर डी का मान साठ बटे चार, पंद्रह आ गया, डी बराबर माइनस फिफ्टीन। फिर डी का मान समीकरण एक में रखेंगे, ए प्लस डी बराबर अड़तीस माइनस पंद्रह बराबर डी अड़तीस। ठीक है, डी का मान फिफ्टीन रखा, ए की वैल्यू को निकालेंगे, माइनस फिफ्टीन प्लस ए बराबर अड़तीस, ए बराबर अड़तीस प्लस पंद्रह यानी तिरपन आ गया, ए की वैल्यू आ गई। अब यो ये जो ब्लॉक में बंद थे ये नंबर, इनको हम निकालेंगे। ये खाली स्थान है, मैंने इसको भर दिया है ज्ञात करने के बाद। A plus two D, A plus two D बराबर तिरपन प्लस दो गुणा माइनस फिफ्टीन, पंद्रह दूनी तीस, तिरपन में से तीस घटाएंगे तेईस, ए प्लस थ्री डी तिरपन प्लस तीन गुणा माइनस फिफ्टीन, तिरपन माइनस पैंतालीस आठ, ए प्लस फोर डी देखेंगे तिरपन प्लस चार गुणा माइनस पंद्रह, पंद्रह चौक साठ, तिरपन माइनस साठ बराबर माइनस साठ। ठीक है मित्रों, अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम हो समांतर श्रेणी के अंदर, कोई प्रश्न में प्रॉब्लम आ रही हो, तो vikkipedia चैनल के माध्यम से अपनी कमेंट बॉक्स में अपनी राय को ज़रूर प्रस्तुत करें और देखते रहिए vikkipedia चैनल। जय जिनेंद्र, जय हिंद, जय भारत।